रोज़ रोज़ एक ही तरीके का नाश्ता खा खा कर बोर हो गए हो तो आज ट्राई करिए कच्चे हरे मटर का चटपटा क्रिस्पी नाश्ता, जो हमने बनाया है बहुत ही कम समय में, बहुत आसानी से घर में जो हमारे पास सामान अवेलेबल होता है उससे। तो इसके लिए हमने मटर लिए हैं एक कप और उसमें डाल दी हमने चार पांच हरी मिर्च, कुछ लहसुन की कलियाँ, साथ में थोड़ा सा अदरक और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेना है और साथ में हमने डाली है प्याज, ब्रेड क्रम्स, एक आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, चाट मसाला, थोड़ा सा ज़ीरा और स्वाद अनुसार नमक मिला लेंगे इसको। उसके बाद हमने इसमें ऐड कर रहे हैं एक कप आटा। बैचेस में करके आप इसमें मिक्स कर लें। अगर आपको ज़्यादा लगे तो आप कम भी कर सकते हैं आटे को। उसके बाद थोड़ा सा पानी डालकर इसका बढ़िया सा डो बनाकर तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा हार्ड और बहुत ज़्यादा लूज़ नहीं होना चाहिए। इस तरीके का बैटर आप बनाकर तैयार कर लें और हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लें और थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके और आपको जो भी शेप पसंद है उस शेप में आप या तो टिक्कियाँ बना लें, कबाब भी बोल सकते हैं आप इनको। तो इस तरीके से मैंने इस बार स्क्वायर शेप की टिक्कियाँ बनाकर रेडी की हैं और जो ब्रेड क्रम्स है उसमें आप इसको हल्का सा रोल कर लें। अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप इसको बिना ब्रेड के भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ब्रेड क्रम्स सिर्फ हम इसमें थोड़ा सा जो क्रंचीनेस आती है ना उसके लिए यूज़ कर रहे हैं। बाकी अगर आप बिना ब्रेड के बनाएंगे तब भी ये नाश्ता बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप बिना उसके भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो हमने ऑयल ले लिया है। ऑयल को हम मीडियम फ्लेम पर गर्म करके सारी टिक्कियों को इसमें डाल देना है और मीडियम हीट पर हल्का सा क्रंची कुरकुरा होने तक इनको फ्राई कर लेना है। ये देखिए फ्राई हो चुकी हैं हमारी टिक्कियाँ और इनको हमने निकाल लिया है और ये बहुत ही बढ़िया कलर आया है, आप देख सकते हैं, और ऊपर से कितनी बढ़िया क्रिस्पी दिख रही हैं। तो इस नाश्ते को आप चाय के साथ मॉर्निंग में कभी भी इंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।